हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी को लोहड़ी की बहुत बहुत मुबारकें हों। तो आज हम lohrispecial एक गचक बनाने जा रहे हैं। ये जो गचक है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनती है। इसको हम घर में बनाएंगे और ये जो मार्केट वाली गचक होती है उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी भी बनेगी। तो यहाँ पे हमने जो सामान लेना है उसके लिए सबसे पहले हमने 250 ग्राम तिल लिए हैं। इन तिल को हमने भून लेना है। तिल आप अच्छे साफ़ वाले ले लीजिए और इनको अब हम ड्राई रोस्ट करेंगे। इसको लग जाते हैं 4 से 5 मिनट भूनने में। इसको आप मीडियम फ्लेम पे भून लीजिए और बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसको नहीं भूनना है, नहीं तो इसका एकदम से कलर चेंज हो जाएगा और इसमें कड़वाहट भी आ जाएगी। तो लीजिए, तिल हमारे अच्छे से भुन गए हैं। इसको मैंने 4 से 5 मिनट के लिए बिल्कुल लो से मीडियम फ्लेम पे भुना है। अब हम इसे निकाल लेते हैं कढ़ाई में से। कढ़ाई के अंदर नहीं छोड़ना है, क्योंकि अगर हम कढ़ाई के अंदर छोड़ देंगे तो अभी कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है और, और भी ज़्यादा ये भुन जाएंगे। तिल को हमने निकाल लिया है और यहाँ पे हमने 100 ग्राम मूंगफली ली है। मूंगफली को भी हमने भून लेना है। अगर आपके पास ऑलरेडी भुनी हुई मूंगफली है तो आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं ऐसे ही लो से मीडियम फ्लेम पे ही भून लूँगी इसको भी। और इसका जो छिलका है वो हमने निकाल देना होता है। छिलका हम इसके अंदर यूज़ नहीं करेंगे। मार्केट की जो गजक होती हैं वो हमें पता नहीं होता है कि किस ढंग से बनाई जाती है, लेकिन हम अपने घर पे बनाएंगे बिल्कुल साफ़ सुथरे ढंग से और घर पे पड़े सामान से इसको रेडी कर लेंगे। लीजिए, मूंगफली हमारी भुन गई है। इसको अब निकाल लेते हैं और ठंडा करके इसका जो छिलका है वो सारा हमने निकाल देना है। मूंगफली को मैंने इस तरह कपड़े के ऊपर डाल लिया है। इस तरह हम इसको रब करेंगे तो ये छिलका है जो वो आसानी से निकल जाएगा। इसके लिए आपको इसको थोड़ा सा ठंडा करना है। अगर आप गर्म में निकालोगे तो ये थोड़ा सा लेट निकलता है। इस तरह मैंने इसको ठंडा करके एक बेलन से इस तरह हल्का सा क्रश किया है तो छिलका सारा अलग हो गया है। अब इसको हम फटक लेते हैं और छिलका हमारा अलग हो जाएगा और मूंगफली हमारी अलग हो जाएगी। तो लीजिए, मूंगफली भी हमने भून कर रख ली है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा पीस लेंगे, थोड़ा सा कॉस्टली ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, बिल्कुल हल्का सा पीसना है। इसमें से हमने आधे तिल पीस लेने हैं और आधे ऐसे ही साबुत रख लेने हैं। तो देखिए, साबुत तिल के अंदर हमने पिसे हुए तिल डाल दिए हैं। जो पिसे भी हैं वो ऐसे बहुत ज़्यादा नहीं, हल्के से ही मैंने एक बार ही चक्कर लगाया है इनको। और मूंगफली को भी हल्का सा ग्राइंड करेंगे और इसको भी मैंने सिर्फ एक ही चक्कर लगाया है जैसे ग्राइंडर का, बहुत ज़्यादा नहीं पीसना है। तो इन सभी सामान को हम साइड में करके रख देते हैं। अब गुड़ को पिघलाना है। यहाँ पे हमने लिया है 300 ग्राम गुड़ लिया है। 300 ग्राम गुड़ को हम इस पिघला लेंगे पहले। यहाँ पे हमने 2 चम्मच पानी के डाल देने हैं। इसके अंदर पानी बहुत ज़्यादा नहीं डलेगा, सिर्फ 2 चम्मच पानी के डालने हैं और इसको अच्छी तरह मेल्ट कर लेना है। अगर आपके गुड़ में आपको लगे कि कुछ इम्प्योरिटीज़ वगैरह हैं तो इसको पिघला के पहले एक बार छान लें, फिर दोबारा से इसको अच्छी तरह पकाएंगे। तो मेरे वाला गुड़ बहुत ज़्यादा साफ़ है, मैं इसको ऐसे ही पका रही हूँ। इसी तरह मेल्ट कर लेंगे बीच में तोड़ते हुए गुड़ को।
यहाँ पे हम चीनी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। देखिए गुड़ मेल्ट हो गया है। अब हम इसको पका रहे हैं। लो से मीडियम फ्लेम पे ही इसको पकाना है। और यहाँ पे एक चम्मच देसी घी का इसके अंदर डाल देते हैं और घी को भी इसके साथ मिक्स कर लेंगे। जो घी है इसमें चमक भी देगा और इसमें क्रिस्प भी आएगा। तो देखिए इस तरह ये पका रहे हैं तो गैस बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं करनी है। अगर आप ज़्यादा करोगे तो गुड़ का टेस्ट एकदम से कड़वा हो जाएगा। ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पे चेक करते हैं अभी गुड़ को। पाँच मिनट तक पकाते हुए हो गए हैं। यहाँ पे कटोरी में हमने पानी ले लिया है। इस पानी में दो से तीन ड्रॉप इसके डाल के देख लेते हैं और देखेंगे कि गुड़ हमारा क्रिस्पी हुआ है कि नहीं हुआ है। इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और तब तक इसको हम बीच में चलाते भी रहेंगे। इस देखिए इसको मैं इकट्ठा कर रही हूँ तो एक गोली की तरह ये बन रहा है। तो ऐसा वाला गुड़ हमें बिल्कुल नहीं चाहिए, हमें बिल्कुल क्रिस्पी वाला गुड़ चाहिए। तो गुड़ अभी हमारा हुआ नहीं है, इसको अभी हम और पकाएंगे। तो दो से तीन मिनट और लगेंगे पकने में। अभी इसको फिर दोबारा से मैं ऐसे ही चलाते हुए पका रही हूँ। और यहाँ पे जैसे ये झाग से आने शुरू हो जाएं तब आपको इंडिकेशन आ जाएगी कि गुड़ हमारा रेडी हो गया है। मैं ऐसे ही इसको चलाते हुए पका रही हूँ। तो लीजिए गुड़ हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है, काफ़ी अच्छे झाग आ गए हैं और ये बिल्कुल फ्लफ़ी सा हो गया है। अब हम इसको पानी में इस तरह डाल कर देखते हैं और अभी चेक करेंगे थोड़ा ठंडा होने पे। देखिए अभी मैं गुड़ को इस तरह तोड़ लूँगी ऐसे, तो ये बिल्कुल क्रिस्पी हो गया है, क्रंची सा हो गया है, एक एक पीस इसका ऐसे टूट रहा है, मतलब जैसे च्यूई नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब है गुड़ हमारा रेडी है। अब हमारे गुड़ के अंदर जाएंगे तिल और मूंगफली, लेकिन उससे पहले एक इंग्रेडिएंट हमने डालना है। हम इसके अंदर डालेंगे दो चुटकी भर खाने वाला सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा इसके अंदर डाल देते हैं। और बेकिंग सोडा डालते ही गुड़ हमारा बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी सा हो जाएगा और जो हमारी गचक है बहुत ही ज़्यादा माउथ मेल्टिंग बनेगी। अब हम इसको ऐसे मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसके अंदर डाल देंगे मूंगफली और तिल और इनको मिक्स करके अब निकालेंगे एक किसी भी बटर पेपर के ऊपर। और यहाँ पे आपने फ्लेम बंद कर देनी है। जब आप तिल को डालो तो फ्लेम को बंद कर दो, उसके बाद फ्लेम चलाने का कोई काम नहीं है। ऐसे ही लगातार मिक्स करते हुए आपने तले को छुड़वा लेना है। अगर थोड़ा सा लगे, हल्का सा आप घी का एक चम्मच डाल दीजिए तो उसके साथ इसको मिक्स कीजिए तो ये बिल्कुल तले को छोड़ देगा। लीजिए हमारा ये मिक्सचर रेडी हो गया है। उधर मैंने बटर पेपर भी रेडी करके रखा हुआ है। बटर पेपर के ऊपर हमने हल्का सा घी लगाया है और इसके ऊपर इसको निकाल लेते हैं। इसको इस तरह साफ़ करते हुए इसके साथ मिक्स करेंगे और अच्छी तरह नीड कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। इसको आपने बहुत अच्छी तरह नीड करना है, तभी आपकी गच्चक है जो बिल्कुल सॉफ्ट बन पाएगी। इसको मैं इस तरह नीड कर रही हूँ और ये बिल्कुल चिकना सा हो गया है। अभी इसमें क्रैक वगैरह भी बिल्कुल नहीं रहे हैं। इसको मैंने तीन मिनट तक नीड किया है। अब हम हल्का सा बेलन के ऊपर घी लगा लेते हैं और नीचे की तरफ भी घी हमने लगाया हुआ है और इसको अच्छी तरह बेल लेंगे। जितना पतला गचक आप बनाना चाहते हैं उतना पतला इसको बेल सकते हैं। जैसे पेपर की तरह पतला होता है कई गचक, तो उतना पतला भी आप बना सकते हैं। इसको बेलने के बाद इसकी कटिंग करके इसको छोड़ देंगे।
तो लीजिए मैंने इसको इस तरह बेल लिया है, बहुत पतला नहीं बेला है, बहुत ही ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा है, मीडियम सा रखा है। इसके ऊपर थोड़े से पिस्ता डाल देते हैं और थोड़े से तिल डाल देंगे और उसको बेलन से बेल लेंगे। बेलने के बाद हमने इसको इम्प्रेशन दे के छोड़ देना है, मतलब पूरी तरह कट नहीं करना है, हल्का सा इम्प्रेशन दे के छोड़ देना है ताकि ये बाद में हमें कट करने में दिक्कत ना हो। तो इस तरह हम इसके ऊपर मार्क लगा देते हैं ताकि जब बाद में हम इसको कट करें इजीली ये कट जाए। जितनी पतली पट्टी आप बनाना चाहते हैं उतनी पतली पट्टी इस तरह कट कर लीजिए। साइडें हम ऐसे निकाल रहे हैं इसकी और मैं थोड़ी सी दो से ढाई इंच की चौड़ी एक पट्टी निकाल रही हूँ। तो इस तरह कट करके अभी ठंडा होने देते हैं आधे घंटे के लिए। तो ये अभी मिक्सचर बिल्कुल ठंडा हो गया है। अभी इसको एक बार दोबारा से इस तरह कट कर लेते हैं। कट करके अब हम इसे निकाल कर आपको दिखाएंगे। बहुत ही बढ़िया सी ये हमारी गच्चक बनकर तैयार हुई है। बहुत ही परफेक्ट ये पीस निकले हैं। इनको पहले निकाल लेते हैं। तो लीजिए गच्चक हमारी बनकर तैयार हुई है। आपको ये जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। और लोहड़ी के लिए तो ये है ही स्पेशल रेसिपी। तो एक पीस हम आपको तोड़कर भी दिखा देते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और क्रंची सी माउथ मेल्टिंग ये वाली हमारी गच्चक बनकर तैयार हुई है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।